संसद की कार्रवाई आज से शुरू हुई है और इसी पर बातचीत के लिए हमारे साथ राज्यसभा सांसद और आरएलडी प्रमुख Jayant Chaudhary मौजूद हैं। सर, सीबीआई और ईडी जिस तरह से विपक्षी नेताओं से पूछताछ हो रही है, कार्रवाई हो रही है, आप लोग लगातार सवाल उठा रहे हैं।
इशू तो बनता है, क्योंकि जिस तरह से एक पक्षीय कार्रवाई से लगती है कि जो विपक्ष में है उन्हीं के खिलाफ एजेंसीज इतनी एक्टिव हैं, तो एक पारदर्शिता होनी चाहिए। एजेंसी मजबूत हो, एजेंसी अपना काम करें, एजेंसी पे कोई राजनीतिक दबाव ना हो, ये सभी लोग चाहते हैं और इसलिए हम लोग ये सवाल उठा रहे हैं।
आपको लगता है कि सरकार परेशान करने का काम कर रही है और जानबूझकर सिर्फ विपक्षी नेताओं पर यह कार्रवाई की जा रही है?
ये तो आंकड़े बता रहे हैं कि जब से सरकार आई है कितने विपक्षी एजेंसियों नेताओं के खिलाफ एजेंसीज ने कार्रवाई की है। आप उन आंकड़ों को देख लेंगे तो आपको लगेगा, आम आदमी को भी लगेगा कि ये तो दाल में कुछ काला है।
इसके खिलाफ क्या आने वाले दिनों में भी आप लोग जो है सरकार को घेरने का काम करेंगे?
देखिए, आज प्रमुख इशू जिसको लेकर सभी विपक्षी पार्टी आई हैं और प्रेस भी हुआ है, वो जेपीसी की मांग है, पुरानी मांग है। एक एक करके धागे उधड़ रहे हैं, जनता के नज़र में जनता को बू आ रही है कि घोटाला हुआ है, सरकार की देखरेख में एक ही समूह इतना आगे कैसे बढ़ गया। और अब जब वो धड़ाम से गिरने लगा है तो जो उसमें इन्वेस्टर्स हैं, वो मिडिल क्लास जो फैमिलीज़ हैं जिनका पैसा निवेश हुआ हुआ है एलआईसी के माध्यम से, स्टॉक मार्केट के माध्यम से, उनके मन में सवाल उठ रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट भी इसको मान रहा है कि जांच होनी चाहिए। तो ऐसे में जेपीसी की जो मांग चल रही है उस, उसको संज्ञान सरकार को भी लेना चाहिए और सदन में भी बात उठाने का मौका मिलना चाहिए।
लेकिन सरकार कह रही है कि हम तैयार हैं चर्चा के लिए। बजट सत्र का पहला हिस्सा हुआ, विरोध प्रदर्शन आप लोगों ने किया, दूसरे हिस्से में भी विरोध प्रदर्शन।
नहीं नहीं, सरकार जेपीसी पे और अदानी के विषय पे बिल्कुल तैयार नहीं है। और अब तो वो बहाना ये लेंगे कि सुप्रीम कोर्ट कार्रवाई कर ही रही है तो सब जुडिस हो गया मामला, तो सदन में तो उठना ही नहीं चाहिए। हमारा कहना है कि प्राइमेसी पार्लियामेंट की है और ठीक है, टेक्नोक्रेट्स बैठ के सुप्रीम कोर्ट की जो कमेटी है वो अध्ययन कर सकते हैं कि क्या इकोनॉमिक क्राइम क्या हुए हैं, लेकिन पॉलिटिकल सिस्टम में जो जुड़े लोग हैं उसमें जो सरकार का भी पक्ष रहेगा। जेपीसी का मतलब यही होता है कि सरकार के एमपीज भी उसमें रहेंगे, तो पॉलिटिकल सिस्टम से जो जुड़े लोग हैं वो ही बैठ के सोच सकते हैं कि इसकी तारें कहाँ तक जुड़ी हुई हैं।
इससे हटकर सर एक सवाल है कि UTTAR PRADESH की बात करें तो लोकसभा के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी जुट गई है और लगातार जीत का दावा कर रही है और 80 में से 80 सीटों पर जीतने का दावा कर रही है। जो 14 हारी सीटें हैं उसको लेकर भी लगातार मंथन करें, आप लोगों की क्या तैयारी?
देखिए, चुनाव तो अभी होगा, चुनाव में अभी वक्त है, सभी लोग जुटे हुए हैं, अपनी अपनी ज़मीन पे हम लोग काम कर रहे हैं। कल मैं शामली ज़िले में था, कल मैं मथुरा ज़िले जा रहा हूँ हाउस की कार्रवाई के बाद, तो मैं भी सक्रिय हूँ, हमारे दल के और हमारे गठबंधन के सारे नेता ज़मीन पे काम कर रहे हैं।
एक बार फिर से गठबंधन देखने का मिलेगा समाजवादी पार्टी और आरएलडी के बीच?
नहीं, गठबंधन तो है ही, हमें बस वर्कआउट करना है कि अब इस पार्लियामेंट चुनाव में सीट शेयरिंग क्या होगी, किस तरह से हम अस्सी के अस्सी सीटों पर लड़ेंगे।
अभी कोई बातचीत नहीं हुई।
नहीं, वो बात नहीं, वो हमारे लिए अभी छोटी बात है।
हम मुद्दों की बात कर रहे हैं।
बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए। देखिए, साफ तौर पर कहना है कि 2024 को लेकर आरएलडी की तैयारी है और आने वाले दिनों में बातचीत समाजवादी पार्टी से शुरू होगी कि सीट शेयरिंग क्या होगा। कैमरा पर्सन राहुल के साथ स्वाति पाठक, Bharat Samachar, दिल्ली।